पद, प्रतिष्टा, पैसा, एक शांदार करियर, आगर आई पे सुरिंद्र कुमार दास के पास क्या नहीं था? लेकिन कानपूर जैसी जगत तेना थी, पत्नी भी डॉक्टर, लेकिन इस IPS अफसर ने जहर खाकर जान देने की कोशिश की उनकी पल्स भी नहीं थी, पैसर भी रिकॉर्डेबल नहीं था और हमने उनको तुरंद वेंटिलेटर पे लिया जो अभी भी वेंटिलेटर पे हैं फिलाल कानपूर के इस बड़े पुलिस अफसर का रिजेंसी अस्पिताल में इलाद चल रहा हूँ उनके आलिशान सरकारी बंगले पर सननाटा पसरा हुआ कानपूर से लखनाओ तक यही चर्चा है कि आखिर आईपे सुरेंदर कुमारदास ने जहर खाकर जान देने की कोशिश आखिर क्यों की क्या आईपे सुरेंदर कुमारदास पर नौकरी का ज्यादा दबाब था क्या वो कानपूर में अपनी तैनाती से खुश नहीं थे? क्या बहारी दबाब ने IPS सुरिंद्र को जहर खाने पर मजबूर कर दिया? अब तक सुसाइट की वज़ाओं का खुलासा नहीं हो पाया माना जा रहा है कि IPS सुरिंद्र कुमार दास की खुदखुशी की वज़र घरेलू हो सकती है जिसका खुलासा उनके ठीक होने के बाद पूशताच में चले उन्हें कानूनी प्रक्रिया से भी गुजरना होगा जिसमें आत्महत्या एक अपराध है जिसके लिए कानून में सजात्या है सुरिंद्र कुमार दास 2014 बैच के IPS अफसर उनकी पतनी भी डॉक्टर है इससे पहले लखनों में ATS हेड़कॉर्टर में तैनाद ASP राजेश साहनी की भी संदिक्ट परिस्तित्यों में मौत हो चुकी है पुलिस महकमे के अपसरों का कहना था कि उन्होंने आत्महत्या की थी राजेश साहनी का शव इसी साल 29 मैं को ATS हेड़कॉर्टर में उनके कमरे में मिला था पिछले दो-तीन सालों से बड़े अपसरों के आत्महत्या के मामने लगातार बढ़ते जा रहे हैं ऐसे में सवाल उठता है कि जिन लोगों की पहचान फॉलादी होसलों के लिए होती है वो खुद कुशी जैसा कद्म क्यों उठा रहे हैं